हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का वेलकम है Gurukul Hub यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं RRC group D 2022 के लिए सबसे आसान जोन कौन से हैं। जी हाँ, चार ऐसे जोन में बताने जा रहा हूं जो सबसे आसान, सबसे आसान का मतलब कहने का मतलब ये है कि उनकी कट ऑफ अन्य जोन के मुकाबले काफी कम रहने वाली है। तो बिल्कुल समझ लीजिए, जिन बच्चों ने इन चार जोन से अप्लाई किया है तो उनके लिए तो बल्ले बल्ले हो गई, क्योंकि उनका तो सिलेक्शन बिल्कुल आसान है। आसान क्यों है, कारण मैं सारा बताऊंगा, क्यों वो जोन इतने आसान हो गए हैं वो मैं यहां पर इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। सिलेक्शन प्रोसेस क्यों आसान रह जाएगा वो भी मैं इस वीडियो में बिल्कुल डिटेल में डिस्कस करूंगा। ठीक है, ये पहला पार्ट है इस वीडियो का जहां पर मैं चार आसान जोन बताने जा रहा हूं। इसी वीडियो का नेक्स्ट पार्ट कल आएगा, उसमें मैं सारे जोन को डिटेल में बताऊंगा कि ये चार जोन आसान है तो इनसे अगर थोड़ा सा टफ होगा तो वो कौन-कौन से जोन हो सकते हैं, कितनी संभावना है उनमें आपके सिलेक्शन की, मतलब कितने मार्क्स पर आपका सिलेक्शन हो पाएगा। तो चलिए बारी-बारी से शुरू कर लेते हैं। RRC group D 2022 का एग्जाम हो चुका है, अब आती है रिजल्ट की बारी, और रिजल्ट के लिए जरूरी होती है कट ऑफ। और कट ऑफ का जब रिजल्ट आता है तो कट ऑफ को लेकर काफी मातापच्ची भी होती है। तो यहां पर मैं सबसे आसान, जी हां, सबसे आसान जोन यहां पर मैं बताने जा रहा हूं, क्योंकि जोन का बहुत बड़ा फैक्टर होता है यहां पर किसी भी एग्जाम को, आ, मतलब रेलवे के एग्जाम को पास करने। तो ये जो मैं आसान जोन बता रहा हूं वो group d एग्जाम के लिए बता रहा हूं, ठीक है, और अदर एनटीपीसी एग्जाम या किसी और अन्य एग्जाम से इसको कंपेयर करके ना चलें। ये केवल बात जो की जा रही है वो इस साल के group d एग्जाम जो कि चल रहा है उसी के बारे में मैं यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूं। तो यहां पर सबसे आसान जोन की अगर मैं बात करता हूं, ठीक है, तो इस आसान जोन की श्रेणी में जो सबसे आसान जोन मेरे आंकड़ों के हिसाब से, मेरे आंकड़े नहीं, ये जो आंकड़े हैं सही आंकड़े हैं, उसके आधार पर जो आता है वो आता है मुंबई, मुंबई जोन, ठीक है। तो जिन बच्चों ने मुंबई से अप्लाई किया, अच्छा मुंबई में भी दो जोन हैं, एक आता है आपका इसमें C R region, central region, और एक आता है W R region, western region, ठीक है। ये हमारे लिए सबसे आसान जोन में रहने वाले हैं दोनों ही जोन, ठीक है। अब ये आसान क्यों रहेंगे वो मैं बाद में बताऊंगा, पहले मैं उन चार जोन के बारे में आपको बता देता हूं, ठीक है। तो ये हमारा रहेगा पहली पोजीशन पर सबसे आसान की लिस्ट में, क्लियर। दूसरा जो जोन रहेगा उसकी बात कर लेते हैं। दूसरा जोन यहां पर आता है तो वो आता है हमारे सामने है चेन्नई, ठीक है, जिसके बारे में मैंने कल भी बताया था, कट ऑफ उसकी कम ही रहने वाली है कंपेयर करें अगर अदर जोन के मुकाबले। तो चेन्नई, अगर चेन्नई की बात करूं मैं तो चेन्नई यानी कि साउदर्न रीजन, ठीक है, एसआर रीजन, ये हमारा सेकंड पोजीशन पर रहेगा, ठीक है, सेकंड पोजीशन पर रहेगा। अगर मैं बात करूं थर्ड जोन की, तो तीसरा जोन जो होने वाला है, तीसरा जोन आ, होने वाला है वो आपका रहेगा यहां पर मेरी लिस्ट में है हुबली, ठीक है, हुबली जो कि आता है S W R south western region, ठीक है, एस डब्ल्यू आर रीजन, और ये रहेगा हमारा थर्ड पोजीशन पर। क्लियर। चलिए एक मैं यहां पर लिख देता हूं, फोर्थ जो रहेगा हमारा वो रहेगा आपका यहां पर आ, वो है सिकंदराबाद, सिकंदराबाद यानी कि S C R south central region, ये हमारा फोर्थ पर रहेगा। ठीक है, तो काफी सारे स्टूडेंट जो इस वीडियो को देख रहे हैं वो इन चार जोन से जरूर से अप्लाई किए होंगे, काफी सारे स्टूडेंट ऐसे होंगे जो इन चार जोन से अप्लाई किए होंगे। ठीक है, और इनके अलावा भी बाकी जोन से बच्चों ने अप्लाई किया, वो मुझे कमेंट करके बताएं कि बाकी जोन से किस किस जोन से आपने अप्लाई किया है, ताकि मैं वीडियो में सभी जोन को, कल जो वीडियो आएगी उसमें सारे जोन को लेकर चलूंगा कि किसमें कितने मार्क्स पर। आज मैं यहां मार्क्स की बात नहीं करूंगा कि कितने मार्क्स पर या कितने आ, आपने स्कोर किया उस पर आपका Selection हो जाएगा। यहां मैं आपको केवल आसान जोन बताने वाला हूं। मार्क्स की बात करूंगा, कट ऑफ की बात करूंगा, वो नेक्स्ट वाले पार्ट में करूंगा, जहां पर मैं ए टू जेड जितने भी जोन है हमारे, जिन जोन के तहत ये एग्जाम किया जा रहा है, जिन जिन जोन में ये एग्जाम हो रहा है, उसके हिसाब से किस जोन की कट ऑफ कितनी रहेगी। ठीक है, तो हमने यहां चार आसान जोन की बात करी। अब हम इन चार जोन को आसान कह पा रहे हैं तो उसके पीछे का कारण क्या है, उस पर हम अब बात कर लेते हैं। ठीक है ना, कोई भी चीज है, कोई किसी भी, अगर मैंने कहा जी आसान है तो आपका ही सबसे पहले सवाल बनता है जी आसान क्यों है, क्यों आप इन्हें आसान जोन की लिस्ट में डाल रहे हैं चार जोन, जबकि ये तो काफी पॉपुलर है। मुंबई जोन काफी पॉपुलर है, सिकंदराबाद सिकंदराबाद जोन भी काफी पॉपुलर है, चेन्नई जोन भी काफी पॉपुलर है, हुबली भी पॉपुलर, तो आपने इनको आसान कैसे रखा? तो उसके लिए मैं क्लियरली आपको बता देता हूं कि अगर मैं बात करूं, अगर मैं बात करूं बारी बारी से सभी जोन की, तो जो मुंबई जोन है, ठीक है, मुंबई जोन जैसे कि मैंने बताया दो पार्ट में, एक सीआर रीजन और एक डब्ल्यूआर रीजन। तो इस जोन में जो वैकेंसी है, अगर मैं सीआर की बात करूं, सीआर की बात करूं तो 9345 वैकेंसी है, जो कि अपने आप में बहुत ज्यादा वैकेंसीज है। ठीक है, अगर मैं डब्ल्यूआर की बात करूं तो 10,734 वैकेंसी है। ठीक है, और यहां पर इतनी वैकेंसीज हैं, और मुंबई जोन से जिन बच्चों ने एग्जाम दिया, जो बच्चे एग्जाम में शामिल हुए हैं, उनकी संख्या है करीब 16 लाख। ठीक है, तो 16 लाख बच्चे होने के बावजूद भी यहां पर वैकेंसी ज्यादा है। तो इस हिसाब से मेरे कैलकुलेशन के हिसाब से 80 बच्चों के हिसाब से 80 बच्चों पर एक बच्चे का Selection बनता है। तो इसलिए मुंबई को मैंने सबसे आसान जोन माना है Selection के लिए, चाहे वो सीआर है चाहे वो डब्ल्यूआर है। तो अन्य जोन के मुकाबले यहां पर कट ऑफ थोड़ी कम देखने को मिलेगी। क्लियर।
अगर मैं यहां पर सेकंड की बात करूं चेन्नई की, तो चेन्नई की वैकेंसी की अगर बात करूं तो वो है 9579, ठीक है, नौ हजार पांच सौ उनासी वैकेंसी है चेन्नई के अंदर। ये भी बहुत अच्छी खासी वैकेंसी भाई, 9000 से ज्यादा वैकेंसी एक ही जोन में, जबकि चेन्नई से अप्लाई करने वाले स्टूडेंट की संख्या वो 8.2 लाख है, ठीक है। तो वैकेंसी लगभग लगभग मुंबई के आसपास ही, दोनों जोन के नियर बाई होते हुए, और 16 यहाँ है तो वो दोनों जोन के मिलाकर यहाँ एक जोन में 8.2 लाख, तो लगभग लगभग सिमिलर सा ही है। तो चेन्नई भी मोस्ट पॉपुलर जोन में रहेगा, यानी कि आसान जोन की लिस्ट में रहेगा, क्लियर। और अगर मैं हुबली की बात करूं, ठीक है, हुबली की बात करूं, हुबली की अगर एस डब्ल्यू आर रीजन है ये, हुबली की अगर बात करूं तो हुबली में कुल मिलाकर है जी सात हजार एक सौ सड़सठ वैकेंसी, ठीक है। और हुबली से अप्लाई करने वाले बच-, बच्चे जो एग्जाम में अपीयर हुए हैं एक्चुअली, तो वो हैं सिक्स पॉइंट थ्री, छह पॉइंट तीन लाख, ठीक है। तो इस हिसाब से हुबली भी आसान जोन हो जाता है, करीब 88 बच्चे के आसपास सिलेक्शन हो रहा है, 88 पे एक बच्चे का सिलेक्शन। वहीं अब मैं आता हूं फोर्थ नंबर पर आता है हमारा जोन सिकंदराबाद जोन, ठीक है। सिकंदराबाद जोन की अगर बात करूं, S C R, south central railway की बात करूं तो यहां पर भी अच्छी खासी वैकेंसी है, 9328 वैकेंसी है। और यहां से जो एग्जाम में अपीयर होने वाले बच्चों की संख्या है वो है 8.41 लाख, ठीक है। तो 8 लाख के समथिंग है, लेकिन वैकेंसी 9000 के पार है, तो करीब 90 बच्चों के आसपास एक बच्चे का यहां पर सिलेक्शन बनता है। तो गाइज इसी वजह से ये जो आंकड़े मैं आपके सामने लेकर आया हूं, इन आंकड़ों की वजह से ही मैं यहां पर ये कॉन्फिडेंटली बोल पा रहा हूं कि ये चार जोन इस RRC group D 2022 की जो परीक्षा है उसमें सबसे आसान जोन रहने वाले हैं। अगर मैं कुछ जोन ऐसे हैं जो सबसे टॉप लेवल पर रहेंगे, जिनकी कट ऑफ सबसे ज्यादा रहेगी, और ये जोन जो सबसे कम कट ऑफ रहेगी, तो मैं कह सकता हूं यहां पर 10, 12, 15 मार्क्स का भी डिफरेंस देखने को मिल सकता है। एक बड़ा डिफरेंस होता है 10, 12 और 15 मार्क्स का। ये कह सकते हैं कि अगर किसी जोन में अगर 65 कट ऑफ है तो हम यहां पर 55 या फिर 52 के आसपास भी उम्मीद कर सकते हैं कि इतने पर हमारा सिलेक्शन हो जाए। यहां मार्क्स की बात मैं नहीं कर रहा, मैंने एक कंपेयर बताया है, वो मैं बात करूंगा कल डिटेल में कि कौन से जोन में कितनी कट ऑफ रह सकती है, अनरिजर्व कैटेगरी की, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की, ओबीसी कैटेगरी की, एससी एसटी कैटेगरी की, ठीक है, वो मैं अगली वीडियो में बताऊंगा। यहां पर केवल मैंने आपके सामने इन चार जोन के बारे में क्लियरली बताया है कि ये आसान है तो आसान क्यों है, क्लियर। तो गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही था, यही सारी नॉलेज मुझे आप तक पहुंचानी थी, आपके, आपके सामने शेयर करनी थी। आई होप कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी, वीडियो पसंद आ गई होगी। वीडियो पसंद आ गई है तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए दोस्तों के साथ। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को हमारे सब्सक्राइब भी जरूर करिए। बाय, धन्यवाद।